चली फ्रेंड्स एक और ब्यूटिफल सी जो है नरसरी का मैं आपको जो है आज विजट कराती हूँ और यहां पर आपको सभी तरह के प्लांट्स मिल जाएंगे फ्रूट्स प्लांट्स वेज़िटेबल्स प्लांट्स लेना चाहते हैं वो और आपको फ्लावर प्लांट्स मिल जाएंगे आप पॉट्स लेना चाहते हैं वो भी यहां होंगे और हॉली प्लांट्स वो भी यहां मिल जाएंगे कैक्टस की वेराइटी लेना चाहें वो भी यहां आपको मिलेगी और इस तरीके से बहुत सारे जो हैं आपको प्लांट्स यहां मिल जाएंगे और मैं अज अपना इसमें आपको एड्रस और आपका फोन नंबर मैं सब डिस्क्रिफ्टिन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी और देखें काफी सारे mostly तो इस सेजनल प्लांट्स ही काफी बाहार होती है और वो देखें यहाँ पर काफी हैं इस समय आप यहां से आकर विजिट करके आप ले सकते हैं मेरा मेन उद्देश है यही है कि आप जहां रहते हैं और आपके आसपास जो भी नरस्री है वहाँ पहुंचना है क्योंकि बहुत दूरी पर होता है, मुश्किल होता है पहुंचना तो मेरा काम बस यही है कि आपको आसपास में थोड़ा अच्छे रेट में प्लांट्स आपको मिल जाएं मैं मैं आपको यही दिखा रही हूँ हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मा यूट्यूब चैनल देखें मैं आज आपको एक नरसरी का विजट करा रही हूँ और देखें यहाँ पर काफी अच्छे प्लांट्स भी है आप पॉट भी ले सकतें यहाँ से और मेरा मकसद यही है कि द्वारका के आसपास जो भी आपको नरसरी है आपको आसानी से पता चले कि आपके जो भी नियर एस्टो आप वहाँ से जखके अपने प्लांट्स को खरीट सके तो देखे मैं अगर इसकी लोकेशन की बात करूं तो यह जो है जो है दास गार्डन कहलाता है और बाबा खेडा पुल जो है उधर है यानि कि यहां का जो पुल है यह बाबा खेडा पुल के नाम से फैमस है और मोहन गार्डन के बिल्कुल पास में पड़ता है तो यहां से आपकर आप ले सकते हैं प्लांट्स को यहां की location और दास जो garden कहाँ रहा तर खेडा पुल जो एक famous यहां का यह पुल है यहां का तो वहां से आप ले सकते हैं तो चलिए मैं जो आपको यहां पर plants दिखा देती हूँ यहाँ पर जो है आपको बहुत सारे हर तरह के जो है seasonal plants और बहुत flower plants हैं वो सभी यहाँ पर जो है आपको available हो जाएंगे और मैं पहले भी एक बार मैंने हाँ से shopping की हुई है तो मुझे लगा कि चलिए मैं यहाँ कभी आपको एक visit करा देती हूँ तो यह देखे यहाँ पर काफ़ी सीजनल प्लांट्स भी है और यह देखे कैलेंटूला है यह कैलेंटूला में आपको औरेंज और यलो दोनों कलर मिल जाएंगे और यह जो है 20 रुपीज का है और जो पिटूनिया है अभी देखे कुछ में फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और कुछ में नहीं हुई है बढ़ यह काफि सारी मतलब कलेक्शन है इनके पास तो यह देखे यह जो है आपको 25 रुपीज का मिलेगा और यह देखे यहाँ पर साल्विया है और यह पैंजी है यह पैंजी का रेट है जो 30 रुपीज है और देखे डहेलिया है और उसमें भी चलिए थोड़ा पास से इसको देख लेते हैं और यह डहेलिया है और देखे बर्ट्स जो है बनना इनके अंदर स्टार्ट हो गई है और यह आपको 50 रुपीज का मिलेगा देखे रेट में कोई भी वेरियेशन हो सकता है मेरा मकसद जो है आपको नियरस्ट जो भी आपके नरसरी पड़ती है वो दिखाना है और यह देखे गजेनिया है गजेनिया में बहुत सारे अक्चुल में कलर्स अफलेबल है और यह आपको मिलेगा 25 रुपीज का यह देखे किता खुबसूरत सा जो है इसका कलर है गजेनिया के कलर्स बहुत खुबसूरत लगते है और आप अगर एक प्लांट ले जाए तो उनको कटिंग के जरी है और भी बहुत सारे जो है इसके प्लांट बना सकते है यह देखे वर्बीना के कलर्स जो है बहुत खुबसूरत है और 20 रुपीज का है और जो यह डॉक फ्लावर्स है वो आपको मिलेंगे 25 के और डेंथस भी जो है इतने सारे जो कलर्स में बहुत खुबसूरत सा देखे सीन लग रहा है यह और यह भी आपको 25 का तीस रुपए के लग बग है यह यह तीस का बता रहे है यह देखे अगर आपको सबजी के पौधे चाहिए तो देखे बैंगन आने स्टार्ट हो गए है और यह मात्र 20 रुपए का है ठीक है और यह देखे सबजी आप लेना चाहें तो वो भी मिल जाएंगे यह मोर पंकी है और वो आपको 40 रुपए का पौधा मिल जाएगा देखे यह विंटर सीजन स्टार्ट हो गया है तो गुलाबों की बाहार है और यह आपको देशी गुलाब जो है आपको 40 रुपए का मिलेगा देखे सब में यह रेड वाला कलर ही है मुस्क्री उधर पिंक कलर उस साइड में है तो यह जो है आपको 40 रुपए का यहां से जो है निकाल के इसको आप जब लेगने आएंगे तो यहां से आपको यह दे देते हैं और यह देखिए गुलाब की काफी वेराइटी है यहां पर यह देखिए इंग्लिश रोज है कुछ में फ्लावरिंग ह हो रही है यह देखिए ब्यूटिफुल सा कलर है और यह आपको यहां पर 60 रुपीज का मिलेगा और यहां पर काफी सारे इंग्लिश रोज हैं कुछ कलर दिखाई दे रहे हैं कुछ अभी नहीं दिखाई दे रहे हैं यह देखिए यह वाले जो पौधे हैं शमी का पौधा है अगर आप लेकर जाना चाहें तो यह ले सकते हैं यहां से और यह 20 रुपे का मिलेगा आपको यहां पर शमी के पौध हैं काफी है इनके पास यहां पर यह देखिए गुडहल के प्लांट भी आपको यहां मिल जाएंगे अभी हलाकि सीजन थोड़ा इनका ओफ होने वाल के अंदर है और यह वाला इसमें भी कई कलर है भी अगया देखिए कितना खूब सुरसा जो है गैंदा खिला हुआ है और आप यह मैरी गोर्ड का प्लांट ले सकते हैं पर्चेस कर सकते हैं यह देखिए रोज के काफी प्लांट से यहां पर इंगलिश जो सौरी देसी हैं उनकी काफी सारे प्लांट और कलर्स भी बहुत खुबसूरत है और देखिए यहां पर आपको सब तरह के पौधे मिल जाएंगे आप यहां से तुलसा जो है ग्यारा रुपए में ले सकते हैं और शमी का पौधा बीस रुपए में ले सकते हैं बेल पत्र का पौधा आपको वेराइटीज मिल जाएंगी देखिए काफी कलर्स है और बहुत ही खुबसूरत है यह देखिए इनका प्राइज क्या होगा क्राशुला है इसका प्राइज क्या होगा और यहां पर सब यह जितने प्लांट्स है यह है तीन शुरुपई की रेंटा अच्छे वह डाइज शु और काफी डिफ्रेंट वराइटीज में देखिए आपको यह मिल जाएंगे सेकुलेंस प्लांट्स ले सकते हैं आप यहां से बहुत ही खुबसूरत से ही लगते हैं क्योंकि यह प्लांट्स ऐसे हैं जिन्हें अगर आप लगाएंगे तो इन्हें बहुत जादा वाटरिंग बहुत जादा केर की ज़रुवत नहीं होती है इंडॉर प्लांट के शौकीन है तो देखिए वो भी आपको यहां मिल जाएंगे और यह आपको असी रुपए का मिलेगा और देखिए इस प्लांट की हैल्थ वाइस बहुत अच्छा प्लांट है यह और जैसे जैसे आपको 40 रुपए की मिलेगी आप इसके यहां पर से ले सकते हैं इस तरीके से इंडॉर प्लांट के शौकीन है तो यह आपके लिए काफी सारे यहां पर वाराइटी जैं बहुत सारे अलग-अलग वाराइटी और प्लांट है यह 50 रुपीज का है और क्रिस्मस का यह और उ 50 रुपीज का आप यहां से ले सकते हैं और बहुत सारे हैं इंडॉर प्लांट भी यह देखिए और यह देखिए ब्यूटिफुल कॉलेंचो यह आपको पॉट में लगा हुआ है और 110 का मिलेगा जो यह इसकी हाइब्रिड वराइटी है यह वो अलग प्लांट है और देख यह श्वेतार के आप लोगों ने कई ने मुझसे पूछा था कि श्वेतार कहां मिलेगा आपको हमको तो यह यहां नर्शरी से भी आप ले सकते हैं और यह 30 रुपीज का प्लांट आपको यह मिलेगा देखिए अगर आप यहां से फ्रूट प्लांट भी लेना चाहते हैं तो वह भी आपको मिल जाएंगे अनर का प्लांट जो है यह कांधारी है और 1500 रुपई का है और यह निबू का यह 2500 रुपई का बता रहे हैं और देखिए और अलग वेराइटी है वह कह रहे है वह 150 में भी आपको मिल जायगा देखिए जिस तरीके से आपने देखा है मैंन जल्दी से जो है इस तरीके के फ्रूट प्लांट लेते हैं तो आप उसमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है तो यह वाला प्लांट आप जो है ले सकते हैं और भी हाँ पर फ्रूट प्लांट्स मिलते हैं कि लेकिन अभी समय आप भी जानते हैं कि फ्रूट का सीजन नहीं होता है फेबरेरी के मंत में स्टार्ट होता है मैंगो की मैंगो की वेराइटीज भी है यहां पर और देखें मैं आपको और भी यहां पर देखाती हूं बहुत सारे प्लांट्स है सबको कवर करना थोड़ा मुश्किल है अशोका के पेड लेना चाहते हैं आपको वह भी में आपको तो आपको यहां आपको यहां परासानी से आप पहुँच जाएंगे और जो एड्रस है और मोबाइल नंबर इनका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी और आप वहां से ले सकते हैं यहूं यह देखिए काफी सारी जो अपको चाहिए चिली प्लांट से रहिए इसी वbean कोठी होती है और नमिंटल प्लांट से वो है और यह देखिए गेंधा भी यहाँ पर काफी देखिए अपना खुद से जो ग्रो करते हैं यह देखिए करते हैं